हेलो दोस्तों, आप सभी को चंपक का नमस्कार। आज हमारे साथ है माननीय सुरमा भोपाली जी। आज हम चर्चा करने वाले हैं PM KISAN SAMPADA YOJNA के विषय में। कृषि क्षेत्र के विकास के लिए सरकार द्वारा विभिन्न प्रयास किए जाते हैं। इन प्रयासों के माध्यम से विभिन्न प्रकार की आर्थिक सहायता मुहैया कराई जाती है। हाल ही में राज्य सरकार द्वारा प्रधानमंत्री KISAN SAMPADA YOJNA का शुभारंभ किया गया है। इस योजना के माध्यम से खाद्य प्रसंस्करण के विकास को बढ़ावा दिया जाएगा। इस वीडियो के माध्यम से आपको प्रधानमंत्री KISAN SAMPADA YOJNA का पूरा ब्यौरा प्रदान किया जाएगा। आप इस वीडियो को देखकर इस योजना का उद्देश्य, लाभ, विशेषताएं, पात्रता, महत्वपूर्ण दस्तावेज, आवेदन करने की प्रतिक्रिया आदि से संबंधित जानकारी प्राप्त करेंगे। तो आपसे निवेदन है वीडियो के अंत तक बने रहें। यदि आप प्रधानमंत्री KISAN SAMPADA YOJNA 2024 का लाभ प्राप्त करने में रुचि रखते हैं तो आपसे निवेदन है वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। दोस्तों, बात करते हैं प्रधानमंत्री KISAN SAMPADA YOJNA के उद्देश्यों के विषय में। प्रधानमंत्री KISAN SAMPADA YOJNA का मुख्य उद्देश्य कृषि, समुद्री परिसंस्करण और खाद्य प्रसंस्करण समूह का विकास करना है। इस योजना के माध्यम से परिमाण स्वरूप फार्म गेट से रिटेल आउटलेट तक कुशल आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन के साथ आधुनिक बुनियादी ढांचे का निर्माण किया जाएगा। यह योजना कृषि क्षेत्र का विकास करेगी। इसके अलावा किसानों को इस योजना के माध्यम से बेहतर रिटर्न प्राप्त होगा। किसानों की आय में भी इस योजना के माध्यम से वृद्धि होगी। इसके अलावा देश के ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार के बड़े अवसर भी इस योजना से के माध्यम से उत्पन्न होंगे। यह योजना आपूर्ति श्रृंखला में संपूर्ण जुड़ाव स्थापित करेगी एवं मौजूदा खाद्य प्रसंस्करण इकाइयों का आधुनिकीकरण एवं विस्तार करेगी।
प्रधानमंत्री KISAN SAMPADA YOJNA के अंतर्गत योजनाओं की सूची। मेगा फूड पार्क। इस योजना के माध्यम से किसानों, प्रसंस्करणकर्ताओं और खुदरा विक्रेताओं को एक साथ लाकर कृषि उत्पादन को बाजार से जोड़ने के लिए एक तंत्र प्रदान किया जाएगा, जिससे कि किसानों की आय में वृद्धि की जा सके एवं ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार के अवसर पैदा किए जा सके। यह योजना क्लस्टर दृष्टिकोण पर आधारित है। मेगा फूड पार्क में संग्रह केंद्र, प्राथमिक प्रसंस्करण केंद्र, केंद्रीय प्रसंस्करण केंद्र, कोल्ड चेन और उद्यमियों के लिए खाद्य प्रसंस्करण इकाइयों की स्थापना के लिए लगभग 25 से 30 पूर्ण विकसित भूखंडों सहित आपूर्ति श्रृंखला बुनियादी ढांचा शामिल किया गया है।
बात करते हैं दोस्तों कोल्ड चेन के विषय में। प्रधानमंत्री KISAN SAMPADA YOJNA की कोल्ड चेन योजना के अंतर्गत एकीकृत कोल्ड चेन और संरक्षण बुनियादी ढांचे सुविधाएँ प्रदान की जाएँगी, इस जिससे कि उपभोक्ता फार्म गेट से बिना किसी ब्रेक एकीकृत सुविधा प्राप्त कर सकेंगे। इस परियोजना में संपूर्ण आपूर्ति श्रृंखला के साथ बुनियादी ढांचे की सुविधा का निर्माण शामिल है। इस योजना में प्री कूलिंग, तोल, छटाई, ग्रेडिंग, फार्म स्तर पर वैक्सिंग सुविधाएँ, बहु उत्पाद कोल्ड स्टोरेज, पैकिंग सुविधा, डिस्ट्रीब्यूशन हब में ब्लास्ट फ्रीजिंग, बागवानी के वितरण की सुविधा के लिए मोबाइल कूलिंग यूनिट, जैविक उत्पाद, समुद्री डेयरी, मांस और मुर्गी पालन आदि शामिल है। यह एक परियोजना कृषि स्तर पर कोल्ड चेन बुनियादी ढांचे का निर्माण पर विशेष ज़ोर देती है।
खाद्य प्रसंस्करण संरक्षण क्षमता का सर्जन व विस्तार। इस परियोजना का मुख्य उद्देश्य प्रसंस्करण के स्तर को बढ़ाने के लिए प्रसंस्करण और संरक्षण क्षमताओं का निर्माण करना है, जिससे कि मौजूदा खाद्य प्रसंस्करण इकाइयों का आधुनिकीकरण एवं विस्तार हो सके। इस परियोजना के माध्यम से किसानों के उत्पाद की शेल्फ लाइफ में वृद्धि करने के विभिन्न उपाय भी बताए जाएँगे, जिससे कि अलग अलग इकाइयों द्वारा की जाने वाली प्रसंस्करण गतिविधियों में कटाई के बाद उत्पाद की शेल्फ लाइफ में वृद्धि की जा सके। इस परियोजना के माध्यम से अंतिम उत्पाद की गुणवत्ता में सुधार किया जाएगा। इसके अलावा नई इकाइयों की स्थापना और मौजूदा इकाइयों का आधुनिकीकरण एवं विस्तार इस योजना के अंतर्गत शामिल है।
एग्रो प्रोसेसिंग क्लस्टर इस परियोजना के माध्यम से आधुनिक बुनियादी ढांचा, सामान्य सुविधाओं का विकास किया जाएगा, जिससे कि उद्यमियों के समूह को क्लस्टर दृष्टिकोण के आधार पर खाद्य प्रसंस्करण इकाइयों की स्थापना के लिए उत्पादकों और किसानों के समूह को प्रोसेसर और बाजारों से आधुनिक बुनियादी ढांचे के साथ श्रृंखला के माध्यम से जोड़ा जा सके। इस परियोजना के अंतर्गत सरकार द्वारा दो घटक शामिल किए गए हैं, जो कि सक्षम बुनियादी ढांचा और कम से कम पाँच प्रसंस्करण खाद्य इकाइयों में न्यूनतम 25 करोड़ रुपया निवेश है। एग्रो प्रोसेसिंग क्लस्टर के माध्यम से सामान्य बुनियादी ढांचे के निर्माण के साथ साथ इकाइयाँ स्थापित की जाती है। स्थापना के लिए कम से कम 10 एकड़ भूमि की व्यवस्था 50 वर्षों के लिए की जानी चाहिए।
प्रधानमंत्री KISAN सम्मान निधि योजना बैकवर्ड एवं फॉरवर्ड लिंकेज बनाने की योजना। इस परियोजना के माध्यम से माल की उपलब्धता और बाजार के साथ जुड़ाव में आपूर्ति श्रृंखला में अंतराल को दूर करके प्रसंस्करण उद्योग के लिए प्रभावी और बैकवर्ड तथा फॉरवर्ड एकीकरण प्रदान किया जाएगा। इस योजना के अंतर्गत इंसुलेटर, रेफ्रिजरेटर, ट्रांसपोर्ट के माध्यम से कनेक्टिविटी के साथ साथ फॉर्म गेट पर प्राथमिक प्रसंस्करण केंद्र, संग्रह केंद्र और फ्रंट एंड आधुनिक रिटेल आउटलेट स्थापित करने के लिए वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी।
फल, सब्जियां, डेयरी उत्पादन, मांस, मुर्गी पालन, मछली पकाने के लिए तैयार खाद्य उत्पादक, शहद, नारियल, मसाले, मशरूम आदि जैसे खराब होने वाले बागवानी और बागवानी उत्पादों पर इस योजना को लागू किया जाएगा। यह योजना कृषकों के लिए लाभकारी मूल्य सुनिश्चित करेगी तथा किसानों को प्रोसेसर बाजार से जोड़ने में यह योजना कारगर साबित होगी।
Food safety and quality assurance infrastructure इस परियोजना को खाद्य सुरक्षा एवं गुणवत्ता आश्वासन प्रदान करने के उद्देश्य से आरंभ किया गया है। इस परियोजना के माध्यम से देश में खाद्य प्रसंस्करण क्षेत्र के सर्वांगीण विकास किया जाएगा, जिसमें गुणवत्ता नियंत्रण, गुणवत्ता प्रणाली और गुणवत्ता आश्वासन शामिल है। इसके अलावा इस परियोजना के माध्यम से उपभोक्ता सुरक्षा और सार्वजनिक स्वास्थ्य के हित में भी कार्य किया जाएगा। यह योजना यह भी सुनिश्चित करेगी कि बाजार में बेचे जाने वाले उत्पाद गुणवत्ता पूर्ण एवं निर्धारित मानकों का पूरा करते हैं।
PM KISAN SAMPADA YOJNA का कार्यान्वयन। इस योजना के अंतर्गत खाद्य प्रसंस्करण क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न प्रकार के प्रयास किए जाएंगे, जिससे कि फसल की बर्बादी न हो एवं नुकसान को शून्य स्तर पर लाया जा सके। KISAN SAMPADA YOJNA के माध्यम से कृषि समूहों की पहचान की जाएगी एवं उनको सब्सिडी प्रदान की जाएगी। खाद्य उत्पादों को उत्पादक केंद्रों से बाजार में स्थानांतरित किया जाएगा। इस योजना का मुख्य उद्देश्य आपूर्ति श्रृंखला में संपूर्ण जुड़ाव स्थापित करना एवं खामियों को दूर करना, मौजूदा खाद्य प्रसंस्करण इकाइयों का आधुनिकीकरण या विस्तार करना, प्रसंस्करण और संरक्षण क्षमताओं का निर्माण करना आदि है। इस योजना के माध्यम से किसानों की आय में वृद्धि होगी, रोजगार के अवसर पैदा होंगे, प्रसंस्कृत खाद्य के निर्यात को प्रोत्साहित किया जाएगा एवं खाद्य अपव्यय को कम करने में मदद प्राप्त होगी। एक आधुनिक बुनियादी ढांचा बनाने की दृष्टि से खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय द्वारा इस योजना के अंतर्गत 42 मेगा फूड पार्क, 236 एकीकृत शीत श्रृंखला को मंजूरी प्रदान की है।
प्रधानमंत्री KISAN SAMPADA YOJNA के लाभ तथा विशेषताएं। केंद्र सरकार द्वारा प्रधानमंत्री KISAN SAMPADA YOJNA का शुभारंभ किया गया है। इस योजना के माध्यम से कृषि, समुद्री प्रसंस्करण और खाद्य प्रसंस्करण समूहों को विकास किया जाएगा। इस योजना का कार्यान्वयन खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय द्वारा किया जाएगा। KISAN SAMPADA YOJNA एक व्यापक पैकेज है, जिसके माध्यम से परिणाम स्वरूप फार्म गेट से रिटेल आउटलेट तक कुशल आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन के साथ आधुनिक बुनियादी ढांचे का निर्माण किया जाएगा।
देश में खाद्य प्रसंस्करण क्षेत्र का विकास होगा तथा किसानों को बेहतर रिटर्न भी प्राप्त होगा। यह योजना किसानों की आय में वृद्धि करने में भी कारगर साबित होगी। इसके अलावा इस योजना के माध्यम से देश के ग्रामीण क्षेत्रों में रोज़गार के बड़े अवसर उत्पन्न होंगे। वर्ष 2020 में इस योजना के अंतर्गत 32 नए प्रोजेक्ट का शुभारंभ किया गया था, जिसके लिए सरकार द्वारा 406 करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई। पीएम किसान एफपीओ योजना, इसके लिए महत्वपूर्ण दस्तावेज़, आवेदक भारत का स्थायी निवासी होना चाहिए। आधार कार्ड, निवास प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, राशन कार्ड, आयु का प्रमाण, passport size photograph, mobile number, email ID आदि। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना के अंतर्गत आवेदन करने की प्रक्रिया के बारे में बताते हैं। सर्वप्रथम आपको प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना की आधारिक वेबसाइट पर जाना होगा। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना अब आपके सामने होम पेज खुल जाएगा। होम पेज पर आपको आवेदन करके विकल्प पर विकल्प क्लिक करना होगा। इसके पश्चात आपकी स्क्रीन पर आवेदन फॉर्म आ जाएगा। आपको इस आवेदन फॉर्म में पूछी गई सब महत्वपूर्ण जानकारी दर्ज करनी है। अब आपको सभी महत्वपूर्ण दस्तावेजों को अपलोड करना है। इसके पश्चात आपको सबमिट के विकल्प पर क्लिक करना है। इस प्रकार आप अपनी प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना के अंतर्गत आवेदन कर सकेंगे। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना? हमें आपके विचार, आपके सवाल कमेंट करके ज़रूर बताएँ और जुड़े रहें हमारे YouTube channel MSME promotion council India से। तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आप सभी से हमारी अगली वीडियो में।